Hello friends, how you going? I hope you all are well. आपका स्वागत है मेरे channel health and spiritual talk में। आज मैं जो बात करने जा रहा जा रहा हूँ वो बात करने जा रहा हूँ mithun rashi की महिलाओं के बारे में कि उनका स्वभाव और उनके लक्षण, उनके गुण कैसे होते हैं। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। mithun rashi की महिलाएं दोहरे स्वभाव की होती हैं। दोहरे स्वभाव की राशि होने से इनके स्वभाव में स्थिरता व चलायमान व्यवहार का सुंदर समन्वय होता है। वायु की भांति हर जगह विद्यमान रहना व एक जगह ना टिक कर बैठना इनकी प्रवृत्ति होती है। कहीं तो इनको समझ पाना आपके लिए बहुत ही मुश्किल होगा। इनका जो दिमाग है हर वक्त चलता ही रहता है। ऐसी महिलाओं को सोचने की जो क्षमता होती है बहुत ही अच्छी पाई गई। mithun rashi की महिलाओं के बारे में जितना कह सकें उतना कम है। mithun rashi की लड़कियां ऐसे लड़के का साथ पसंद करती हैं जो हर परिस्थिति में उसका साथ दे और उसके साथ खड़ा रहे। ये अपने प्यार के प्रति बहुत ही वफादार होती हैं। ये अपने जीवन साथी में समझदारी और वफादारी दोनों ही चाहती हैं। इनका स्वभाव इतना रोचक होता है कि आपको सरप्राइज होगा। mithun rashi की महिलाएं एक से तीन, यानी कि आप इनमें तीन महिलाओं के जितना जो सोच है, जो इनकी सियानप है, जो इनकी समझदारी है वो देख सकते हैं। ये अपने जीवन साथी से समझदारी और वफादारी दोनों की उम्मीद करती हैं, because क्योंकि ये उस लेवल की होती हैं। इनका स्वभाव इतना रोचक होता है कि ये कभी शांत नहीं रह सकती। हर वक्त शरारत इनके दिमाग में चलती रहती है। जोखिम से भरे काम करना इस राशि की स्त्रियों की पसंद होती है। हंसी मजाक करने वाली ये लड़कियां सामाजिक स्तर पर औरों से बहुत ही बढ़िया साबित होती हैं। एडवेंचर से भरे कामों में ये महिलाएं पुरुषों को भी पीछे छोड़ देती हैं। वो काम करना पसंद करती हैं जो एडवेंचर से भरा हुआ हो और बहुत ही रिस्की और जोखिम भरा हो। mithun rashi की महिलाओं को हमेशा कुछ ना कुछ नया सीखते रहना बहुत ही अच्छा लगता है, इसलिए उनकी ज़िंदगी नए नए जो क्रियाकलाप होते हैं और दोस्तों से भरपूर बनी रहती है। नए लोगों से मिलना जुलना इनको बहुत पसंद है और इसका इनको बहुत ही अच्छा शौक भी होता है कि ये अपने आप को सोशलाइज करें।
इनकी खासियत होती है कि ये महिलाएं अपनी लाइफ में आने वाले हर एक पुरुष में अपने अनुसार परफेक्शन ढूंढती हैं, क्योंकि ये बहुत ही परफेक्ट और प्रोफेशनल होती हैं। किसी पुरुष के जीवन में प्यार लाने के साथ साथ mithun rashi की महिलाएं आपके जीवन में तूफान भी ला सकती हैं। mithun rashi की महिलाओं में खास बात होती है कि वे जीवन में बदलाव को आसानी से स्वीकार कर लेती हैं। और राशि और ज़ोडिएक साइन के कंपैरेटिवली ये ट्रांसफॉर्मेशन को आसानी से इजीली एक्सेप्ट कर लेती हैं। mithun rashi की महिलाओं की अपेक्षाएं बहुत ही ज़्यादा होती हैं। इसी कारण ज़्यादातर पुरुष mithun rashi वाली महिलाओं की उम्मीदों पर खरे नहीं उतर पाते। इसलिए mithun rashi की महिलाओं को मुश्किल से ही पूरी तरह से प्यार मिल पाता है। तो चलिए आपको कुछ और भी बताते हैं इस राशि के बारे में। mithun rashi के जो जातक या जातिकाएं होती हैं वो दो तरह के होते हैं। मीन्स कि आपको जैसे कि मैंने पहले बताया कि ड्यूल साइन होता है, दो इनके जो पहलू होते हैं, जो सोचने के, थिंकिंग करने के दो पहलू होते हैं। एक तो वो जो सबके साथ मिलनसार, सामाजिक और मजाकिया लाइक एडवेंचरस रहेंगे, और दूसरे इसके बिल्कुल ही उलट होते हैं, अपोजिट होते हैं, जो कि बहुत ही विचारशील, गंभीर और डीप थिंकर होते हैं। आप कब किससे मिल जाएं आपको खुद को पता नहीं रहेगा, आपको कोई भरोसा नहीं आप किससे मिल रहे हैं। mithun rashi के जातक आपको दुविधा में डाल सकते हैं कि भाई कभी तो वो adventurous, funny type, comedian type रहेंगे, like very charming you know, और कभी कभी वो आपको बहुत ही डीप थिंकिंग के मिलेंगे, बहुत ही गंभीर सोचने वाले, अकेले, आइसोलेटेड मिले, मिलेंगे। तो आपको इनके दोनों के दोनों ही पक्षों को समझना पड़ेगा अगर आपकी आप इनकी ज़िंदगी में एंटर करना चाहते हो तो। mithun rashi के जो जातक हैं, कोमल, स्नेही, तुरंत सीखने वाले तथा विचारों को इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते रहते हैं, इन आउट करते रहते हैं। ये दुनिया में लगभग सभी को मोहित कर लेते हैं। ये भविष्य में उत्कृष्ट कलाकार, लेखक और पत्रकार बनते हैं। ये हमेशा एक साथी की तलाश में रहते हैं जो इन्हें समझ सके। इसके साथ रहने वाला कभी भी बोर नहीं होता। mithun rashi के जो जातक या जातिकाएं हैं, एक उग्र प्रेमी, एक अग्रेसिव लवर की तरह सामने आते हैं। इनके लिए शारीरिक संपर्क और आपकी जो संवाद करने की जो चाह है वो देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये जो लवर्स हैं या जो कपल है कभी भी अपने रिलेशन में कम्युनिकेशन गैप को आना पसंद नहीं करते। प्रेम के मामले में भी ये जिज्ञासु, इश्कबाज और पैशनेट और पॉजेसिव रहते हैं। इनकी बुद्धि और ऊर्जा से मेल खाने वाले साथी मिल जाने पर ये उसके साथ एक तो लॉयल हो जाते हैं और उसके साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलते हैं, और ये आपको भी प्रोटेक्ट करेंगे और इसके बदले में आपसे भी चाहेंगे कि आपकी प्रोटेक्शन और सपोर्ट इनको मिलती रहे।
mithun rashi के लोग अक्सर ऐसे करियर को चुनते हैं जो उनकी बुद्धि को उत्तेजित करे। ये आविष्कार प्रेमी भी होते हैं, चतुर किस्म के लोग होते हैं, इसलिए इन्हें गतिशील और चुनौतीपूर्ण काम बहुत ही अच्छे लगते हैं। आविष्कारक हो सकते हैं, पत्रकार हो सकते हैं, टीचर भी हो सकते हैं। अगर वकील कहें तो वो भी इस लाइन में जा सकते हैं। अगर कहें तो सबसे परफेक्ट है ये, अगर लीडर बनते हैं तो इनमें वो काबिलियत होती है कि आ ये किसी का सुपरविजन कर सकें और लीडर बन सकें और अपने नीचे बंदों को काम करने की लगा लगा सकें, एक बिजनेस रन कर सकें। mithun rashi के जो लोग होते हैं समस्या को हल करने के लिए बहुत ही आसानी से लाइक उसमें जो जुट जाते हैं और मिनटों सेकंडों में उस प्रॉब्लम को सोल्व कर देते हैं, जो कि दूसरी राशियों के लिए थोड़ा नामुमकिन सा साबित हो, साबित होता है। इनके लिए व्यवहारिकता और खुशी के बीच फैसला करना एक मुश्किल काम होता है। अगर आप किसी मिथुन महिला को आकर्षित करना चाहते हैं तो आपको उनके दोनों प्रकार के बारे में जानना बहुत ही जरूरी है अगर आप उनकी ज़िंदगी में एंटर करना चाहते हैं। mithun rashi के जातक दो तरह के होते हैं। वे किस तरह की है पहले इस बात का पता लगाना बहुत ही जरूरी है। इसके बाद सावधानी से आगे बढ़ें। mithun rashi में जन्मी महिलाएं बहुत ही उत्साही, मजाकिया और बहुत ही स्वीट बोलने वाली और बहुत ही समझदार होती हैं। इसके ही उलट ये बहुत ही इमोशनल, बहुत ही क्यूट और डीप थिंकर होती हैं। आपको ये देखना है कि आप इनके दोनों पक्षों को हैंडल कर सकते हैं, क्या आप में वो काबिलियत है, then you can go further in this relation. अगर आपको लगता है कि आप वो सब कुछ नहीं कर सकते, you should back off, क्योंकि ये आपको छोड़ भी सकती हैं, क्योंकि इनका जो अंडरस्टैंडिंग लेवल है, जो इनका जो मापदंड है, वो कहीं ऊंचा होता है जहां तक कई पुरुष पहुंच नहीं पाते। अगर हम इसका इनका कलर जाने कि इनका जो कलर है वो कौन सा है, like positive colour, lucky colour कौन सा है, तो वो है हरा यानी कि ग्रीन, पीला यानी कि येलो। अगर हम कहें कि इस राशि की जो महिलाएं हैं उनके लिए दिन कौन सा लकी रहेगा, तो वो है बुधवार।
इनका जो रूलिंग प्लेनेट है वो है बुध। अगर हम मैरिज या पार्टनरशिप में अगर हम देखें कि आपके लिए positive sign, lucky sign, like lucky zodiac sign, उत्तम राशि कौन सी रहेगी, तो वो रहेगी सैजिटेरियस यानी कि धनु राशि। अगर हम कहें कि इसमें लकी जो अंक हैं आपके लिए, लाइक वो डेट्स हो गई या फिर अंक जैसे भी आप समझ सकती हैं, वो कौन है, कौन से हैं, वो है तीन, आठ, बारह और तेईस। तो guys and end of this video हमें यही कहना चाहूँगा कि अगर आप इनके साथ रिलेशन में जाना चाहते हैं तो आपको इनके दोनों ही पक्षों को समझना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप समझ लेते हैं तो आप इसमें जाइए, इस रिलेशन में जाइए, तो आपको बहुत ही एक अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा। तो गाइज़ ये थी एक वीडियो अबाउट कि mithun rashi की महिलाएं जेमिनाइज फीमेल्स कैसी होती हैं, उनका सोचने का नज़रिया कैसा होता है, उनके गुण लक्षण कैसे होते हैं। I hope कि आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगी। अगर आपको इंटरेस्टिंग लगी तो इसे शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा इस चैनल को, घंटी का आइकन दबाइएगा। Then you will get all the notification straight away into your notification bar. Then you will not miss any update, any video from my side. I will come up with next interesting topic, next interesting video. Till then, thank you. God bless you and bye bye.